Hello everybody, welcome to your least favourite YouTube channel ArhaanEntertainment. Money Heist season 5 volume 1, जिसमें टोटल 5 एपिसोड है, जिसके हर एक एपिसोड ऑलमोस्ट 49 मिनट से लेकर 54 मिनट्स के बीच में, और ये आपको हिंदी में देखने को मिलता है। शो को देखने के बाद एक ही चीज मैं बोलूंगा कि अगर आप लोग किसी बिल्डिंग के एज पर लटके हो और आप कभी भी मर सकते हो, तो आपके उस वक्त फीलिंग क्या होगी अंदर, वो चीज आप लोग महसूस करोगे इस पूरे शो के दौरान। और अक्सर मैं हमेशा बोलता हूँ कि यार ये शो नेल बाइटिंग है, ये show edge of the seat है, लेकिन वाकई में ये शो वो चीज है। यस, 5 एपिसोड्स के ड्यूरेशन के दौरान मैं सारे रिश्ते नाते भूल गया था। मैं ये भूल गया था कि मेरे घर में कौन रहता है, मैं किसको प्यार करता हूँ, मेरे मतलब वो जितने भी रिश्ते से मैं जुड़ा हुआ हूँ वो सबको भूल के मैं बस इस शो को देख रहा था। और मैं दौरान ये सोच रहा था कि प्रोफेसर के साथ क्या होगा, टोक्यो के साथ क्या होगा, मिस प्रोफेसर के साथ क्या होगा, इन सारे जो मेरे लवेबल कैरेक्टर्स है इनके साथ क्या होगा। और यह है जादू इस पर्टिकुलर शो का। खैर बात करें शो के प्लॉट की, जो कि कहानी स्टार्ट होती है एग्जैक्ट सीजन 4 के एंड से, जहां पर हमें नजर आती है एलिसिया सिएरा प्रोफेसर के अड्डे पर पहुंच गई थी और वो प्रोफेसर को पकड़ ली थी। अब उसके बाद हम लोग ये सोचे थे कि अब आगे क्या होगा, तो बस उसी के आगे से ये शो शुरू होता है। उसके बाद जो बवाल मचता है ना, वो बवाल के लिए एक ही चीज बोलूंगा, मचा दिया भाई लोगों ने यार। Netflix वाला साले तुम लोग को बवासीर होगा, बवासीर होगा साले, बैठ नहीं पाओगे तुम लोग। वो जो तुम लोग शो के लिए जो मीटिंग करते हैं ना कि ये शो हम लोग खरीदेंगे, ये शो ये नहीं करेंगे, इसको बनाएंगे उसको बनाएंगे, साले तुम लोग को बवासीर होगा, क्योंकि तुम लोगों ने जो 5 एपिसोड रिलीज करके जो पाप किया है साले, उस पाप की सजा तुम लोग को मिलेगी। हम जैसी ऑडियंस जो Money Heist वर्ल्ड की बेस्ट शोज मानते हैं, तुम लोगों ने सिर्फ 5 एपिसोड रिलीज किया। अगर तुम लोग 13 एपिसोड भी रिलीज करते तो भी हम लोग देख लेते, पूरे मूड की बैंड बजा दी। शो में अगर कैरेक्टर्स की बात करो तो कुछ नए कैरेक्टर्स का इंट्रोडक्शन हुआ है, बट हम लोग यहाँ पर पहले पुराने कैरेक्टर्स की बात करेंगे। ओहो, अब तक मुझे ऐसा लगता था कि शो मोस्टली मेंस पर बिलोंगिंग है, हालांकि टोक्यो को हटा दो तो मोस्टली वो लोग मेल कैरेक्टर्स पर फोकस करते थे, लेकिन इस बार सीजन 5 वॉल्यूम 1 टोटली वुमेन्स को बिलोंग करता है। काफी स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर्स देखने को मिले और जो कैरेक्टर आर्क था स्पेशली स्टॉकहोम, ये कैरेक्टर कभी भी मेरी फेवरेट नहीं थी, but after watching this particular season मैं दीवाना हो गया यार। जो उसके कैरेक्टर आर्क, जो उसके कैरेक्टर में बदलाव था ना यार, आहा, मिस प्रोफेसर टोक्यो, इन तीनों लड़कियों ने भाई बवाल मचा के रखा है वॉल्यूम 1 में। और यकीन मानो आपको कहीं से भी ऐसी कमी नहीं खलती है कि यार प्रोफेसर को अलीसा ने पकड़ लिया अब क्या होगा। ये तीनों ने आफत मचा के रखी है और शो में उसी तरीके से अनप्रेडिक्टेबल चीजें होती है और वो आपका इंटरेस्ट बनाए रखती है। उसके अलावा शो में जिस तरीके से बैक स्टोरीज बताई है, वो बैक स्टोरीज भी इतनी इंटरेस्टिंग है और the way they have execute each and everything, यार एक सेकंड के लिए सांस लेने नहीं देता ये शो। शो की सिनेमेटोग्राफी बहुत अच्छी है और वो जो वॉर, वो जो फाइट सीन्स है, क्या कोरियोग्राफ किया, और उस वक्त गांडिया की गांड मारने का दिल हो रहा था और पूरे शो में आपका यही मन होगा गांडिया कब मरे, गांडिया किस तरह से मरे और कितनी बुरी तरह से मरे, बस ये मूड होता है। और साथ साथ एक ऐसा मोमेंट है इस शो में जो मैं यहाँ पर रिवील करूंगा, आर्थुरो रोमान, जो कि पहले से मुझे ये कैरेक्टर बिल्कुल भी पसंद नहीं है। और यही खास बात होती है कि जब कोई एक नेगेटिव कैरेक्टर है जिसे आप लोग इतनी नफरत करें कि मतलब इतनी तो नफरत आप अपने रियल दुश्मन से भी ना करते हो, तो वहां पर वो नेगेटिव कैरेक्टर की जीत होती है। और आर्थुरो रोमान मेरे लिए वही एक कैरेक्टर है जिससे मैं बहुत नफरत करता हूँ। और सीरियसली इस बार season Y season five volume one में आर्थुरो रोमान के जितने भी सीन्स है मैं यहाँ पर रिवील नहीं करूंगा, लेकिन वहां पर इतना बहनचोद पे गुस्सा आता है, दिल करता है कि मतलब अगर उस वक्त मैं होता ना तो घुस जाता। गांडिया के बाद अगर किसी की मारने के दिल होते तो वह है आर्थुरो रोमान। और क्या ही बोलूं मैं, मतलब वो सारे सीन्स मेरे लिए इतने मेमोरेबल बन गए कि मैं दोबारा से देखूंगा after this review. And show में हमारे बर्लिन भैया का अगर नाम नहीं ले तो कैसा चलेगा। बर्लिन और रफेल यानी उनके बेटे के बीच की जो केमिस्ट्री और वो जो पोर्शंस यहाँ पर देखने को मिले ना, यकीन मानो मजा आ जाएगा। और <laughs> अरे यार वो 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 चलो मैं बताया तो वो चोरी वो चोरी वो जिस तरह से चोरी करते हैं, ये स्पॉइलर नहीं है बट मैं सिर्फ बता दे चोरी करते, लेकिन कैसे करते वो तो आप लोग शो में देख लें। और यार ये एक ऐसा मैजिक है, मतलब मैंने कभी किसी शो में नहीं देखा कि किसी मरे हुए कैरेक्टर को मतलब इस तरह से लेकर आते कि आपको ऑकवर्ड फील नहीं करता, आपको ऐसा नहीं लगता कि यार ये लोग अब ज्यादा कर रहे हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगता। और यहाँ पर भी वो चीज इतनी अच्छी लगती है कि मतलब आप ये सोच भी नहीं सकते कि ये तो मर चुका है, ये मर चुका है, आपको लगता है ये फिर से जिंदा हो गया। और ये मुझे बहुत अच्छा लगा। और शो में हर एक कैरेक्टर को और भी अच्छी तरह से आगे बढ़ा, जैसे कि मैंने पहले बताया। बीजीएम हाँ हाँ बहुत अच्छा है। टाइटल ट्रैक, अब आप लोगों में से किसे कितने ऐसे लोग हैं जो टाइटल ट्रैक को बार बार सुनते हैं, और जब मैं इसके टाइटल ट्रैक को सुनता हूँ तो वो विजुअल्स मेरे आंखों के सामने आते हैं, चाहे वो प्रोफेसर हो, चाहे वो बर्लिन हो, चाहे वो टोक्यो हो, चाहे वो नैरोबी हो, चाहे वो हेलसिंकी हो, चाहे वो मॉस्को हो, डेनवर हो, पलेर्मो हो, हर एक बंदे का विजुअल्स मेरे आंखों के सामने आते हैं जब मैं इसके टाइटल ट्रैक को सुनता हूँ। इसलिए मैं इसके टाइटल ट्रैक को इनफैक्ट हर एक एपिसोड में सुनता ही हूँ, मैं स्किप नहीं करता हूँ। आप में से कितने लोग हैं जो स्किप करते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। एक्टर्स के परफॉर्मेंस की बात करूँ तो यार नो डाउट हर एक बंदे ने अपने इस रोल को बहुत अच्छी तरह से किया है। और ये तो अभी सिर्फ एक इन्फिनिटी वॉर हुआ है, यस एंड गेम बाकी है जिसके लिए हमको थर्ड दिसंबर तक वेट करना पड़ेगा। अब देखते हैं कि आगे क्या होता है। फिलहाल तो मैं इतना ही बोलूंगा भाई दिल थाम के रहो, क्योंकि जो चीजें आप लोग विटनेस करोगे वॉल्यूम वन में वो आपका दिल पूरी तरह से तोड़ देगी। और मैं काफी वक्त तक डाइजेस्ट नहीं कर पा रहा था कि जो मैंने देखा, लिटरली हमने कुछ और फैन थियरीज लगाई थी और यहाँ पे कुछ और हुआ है। यकीन मानो हिला के रख दिया भाई लोगों ने, अंदर तक हिला के रख दिया है। पेरेंटल गाइडेंस में इतना ही बोलूंगा, ये शो कभी भी फैमिली के लिए नहीं बनाया गया था, तो आप अकेले हो, आपके घर में एडल्ट हो तो जरूर देखना। मैं इस वीडियो को शो को रेटिंग दूंगा टेन आउट ऑफ टेन। मेरे लिए ये वर्ल्ड की one of the best shows में से एक है Money Heist. तो मेरे से ये एक्सपेक्टेशन मत करना कि मैं उसको कम रेटिंग दूंगा। And I am super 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 excited for volume two, जिसके लिए थर्ड दिसंबर तक वेट करना पड़ेगा। चलिए ज्यादा नहीं है, कर लेंगे कर लेंगे। तो यार बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।